मैं एक हिंदू के रूप में पैदा जरूर हुआ हूँ लेकिन एक हिंदू के रूप में हर्गिस नहीं मरूँगा बाबा साब दोक्टर अम्बेटकर ने 13 अक्टूबर 1935 को नासिक के येवला सम्मेलन में ये एलान किया था लेकिन उन्हें हिंदू धर्म को छोड़ने में पूरे 21 साल का वक्त लग गया 14 अक्टूबर 1956 को बाबा साब दोक्टर अम्बेटकर ने नागपुर की दिक्षा भूमी पर अपने लाखो अनिवाईयों के साथ में उन्होंने बहुत ध़म की दिक्षा ली थी बहुत ध़म को अपना लिया था लेकिन बहुत ध़म ही क्यों डोक्टर अम्बेटकर ने मुसल्मान से किया फिर क्रिश्यन बनने का फैसला क्यों नहीं किया बहुत धम के किन बातों ने डॉक्टर अम्बेटकर को सबसे ज़्यादा प्रभावित किया और आखिर क्यों डॉक्टर अम्बेटकर को एक बहतर धर्म ढूनने में 21 साल लग गए जैबीम दोस्तों मैं हूं सुमेच चोहान और इस वीडियो में आगे हम इनी सवालों के जवाब तलाशने की कोशिश करेंगे आगे बढ़ने से पहले आपसे अपील है कि अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल को ज़रूर सबस्क्राइब करें तो आईए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो दप्रेंट के लिए लिखे गए सिधारची के एक लेग पर अधारित है इसके लिए हम उनका शुक्रियादा कर रहे हैं ये सवाल अक्सर लोगों के मन में आता है कि आकिर हिंदू धरम छोड़ने के बाद डोक्टर बियार अमेटकर ने बोध धम ही क्यों अपनाया इसके बारे में कई तरह के भ्रहम भी फैलाए गए हैं इसी संदर्ब में अक्सर ये सवाल भी पूछा जाता है कि आकिर उन्होंने हिंदू धरम क्यों छोड़ा और इसाई या फिर इसलाम या सिख धरम को क्यों नहीं अपनाया इन सवालों का मुकमल जवाब डोक्टर अमेटकर के लेख बुद्ध और उनके धरम का भविशे में लिखा हुआ है इस लेख में उन्होंने बताया कि क्यों बुद्ध धम उनकी नजरों में श्रेष्ट है और क्यों ये पूरी मानव जाती के लिए कल्यान कारी है मूल रूप में ये लेख हंग्रेजी में बुद्ध एंड दे फ्यूचर ओफ इस रिलीजन नाम से है और ये कलकर्टा की महाबोधी सोसाइटी की मासिक पत्रिका में 1950 में प्रकाशित हुआ था ये लेख टुक्टर अम्बेट का राइटिंग्स और स्पीचिस के खंट 17 के भाग दो में भी आपको मिल जाएगा इस लेख में उन्होंने दुनिया के सरवाधिक प्रचलित चार धर्मों बोध धम, हिंदू धर्म, इसाई धर्म और इसलाम की तुलना की है वे इन चारो धर्मों को अपनी अलग-अलग कसोटियों पर कसते हैं बुद्ध का मानिवे रूप बाबा साहिब को पसंद आया सबसे पहले वे इन चारो धर्मों के संस्थाप को पैगंबरों और अवतारों की तुलना करते हैं वे लिखते हैं कि इसाई धर्म के संस्थापक इसा मसी खुद को ईश्वर का बेटा घोशित करते हैं और अनुयाईयों से कहते हैं कि जो लोग ईश्वर के दर्बार में प्रवेश करना चाहते हैं उन्हें उनको ईश्वर का बेटा सुईकार करना होगा इसलाम के संस्थापक मौम्मद खुद को खुदा का पैगंबर घोशित करते हुए घोशना करते हैं कि मुक्ती चाहने वालों को ने केवल उन्हें खुदा का पैगंबर मानना होगा बलकि ये भी सुईकार करना होगा कि वही अंतिम पैगंबर हैं इसके बाद डूक्टर अम्बेटकर हिंदू धर्म की बात करते हैं, हिंदू धर्म के बारे में वे कहते हैं कि इसके अवतारी पुरुष तो ईशा, मसी और मुम्मत से भी आगे बढ़कर खुद को परम पिताप परवेश्वर घुशित कर देते हैं बुध ने कभी मुक्तिदाता होने का दावा नहीं किया इन तीनों की तुलना गोतम बुध से करते हुए डोक्टरम बीड कर लिखते हैं कि बुध ने एक मानव के ही बेटे के तोर पर जनम लिया, एक साधारन पुरुष बने रहने रहने पर संतुष्ट रहे और एक साधारन व्यक्ति के रूप में अपने धम का प्रचार करते र अपने को मोक्ष दाता होने का दावा किया जबकि बुध केवल मार्ग दाता होने पर ही संतुष्ट थे। इन चारो धर्मों के तुन्ना डुक्टर अमबीट कर इश्वर ये वानी के संधर्ब में करते हैं। इसलिए इसमें किसी प्रकार की गलती होने का सवाल ही नहीं उखता। इन टीनों की तुलना बुध से करते हुए अमबेट कर लिखते हैं कि बुध ने अपनी सिक्षा में इस तरह के अंतिम सत्य होने का दावा नहीं किया। महापरी निर्वान सूत्र में उन्होंने आनद को बताया कि उनका धर्म तर्क और अनुभव पर अधरित है। बुध ने ये भी कहा कि उनके अनुभवाईयों को उनकी सिक्षा को केवल इसलिए सही और जरूरी नहीं मान लेना चाहिए कि ये उनकी यानि बुध की दी हुई है। यदि किसी विशेश समय और विशेश स्तिती में इस सिक्षा में से कोई बात सटीक नहीं मालूम होती हो तो इसमें उनके अनुभवाईयों सुधार कर सकते हैं और कुछ चीजों का त्याग भी कर सकते हैं। बुध धर्म में सुधार, संशोधन और विकास की संभावना है। कि अपने इसी लेक में डॉक्टर अम्बेटकर का कहना है कि धर्म को विज्ञान और तर्क की कसोटी पर खरा उतरना चाहिए। वे लिखते हैं कि धर्म को यदि वास्तों में कार्य करना है तो उसे बुध ही या तर्क पराधारित होना चाहिए। जिसका दूसरा नाम विज्ञान है। ये इसलिए कि जिन लोगों ने बुध के संबंद में लिखा है उनमें से एक बड़ी संख्या में ये सिध करने पर जोर लगाया कि बुध ने केवल एक ही बात की शिक्षा दी और वो है आहिंसा। वे लिखते हैं कि ऐसा मानना बहुत बड़ी गलती थी। वे आगे लिखते हैं कि ये सच है कि बुध ने आहिंसा की सिक्षा दी है। फिरोधी लिए लिखते हैं कि हिंदु धर्म का असली सिधानता समानता है, चातुर वरणय का सिधानता इसा समानता के सिधानता थोस और जीता जागता साकारूप है। दूसरी और बुद्ध ने शूद्रों को भिक्षू संग में शामिल किया। उन्होंने नारी के भिक्षूनी बनने के अधिकार को स्विकार किया। अनुयायों के साथ बुद्ध धर्म को ग्रहन किया। उन्होंने कहा था मैं ऐसे धर्म को मानता हूँ जो सोतंतरता, समानता और भाईचारा सिखाए। बाबा साहब के ये शब्द आज भी उनके अनुयायों को बुद्ध की और जाने की प्रेना देते हैं। अगले वीडियो में मिलते हैं साथियो।